सब्सक्राइब कीजिए NANDASANA HARDIK चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को, उससे आपको सबसे पहले मेरी न्यूज़ मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Biomass, यानी कि दोस्तों conversion of biomass into energy thermochemical process, यानी कि दोस्तों यहाँ पे Biomass energy का रूपांतरित कर होने वाला है। लेकिन कौन सी कौन सी ऊर्जा में, तो यहाँ पे ऊष्मा रासायनिक प्रक्रिया और बायोकेमिकल प्रोसेस, इन दो चीजों में यहाँ पे Biomass energy का रूपांतरण होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आज का जो topic है इसके अंदर हम यहाँ पे Thermo Chemical Process के बारे में डिटेल्स में जानकारी लेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, आज का video स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे Thermo Chemical Process. दोस्तों ये Thermo Chemical Process है वो Biomass में किस तरह होती है इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो इसके अंदर यहाँ पे ऊष्मा रासायनिक प्रक्रिया जो यहाँ पे Biomass में उच्च टेम्परेचर यानी कि हाई टेम्परेचर पे और उच्च उसको जरूरत पड़ेगी तब, यानी कि यहाँ पे बात करें thermochemical process, in a thermochemical process biomass is converted into fuel at high temperature and if necessary by pressure. Dry biomass is used in this. यानी कि दोस्तों यहाँ पे अगर आपको Thermo Chemical Process करना है तो Biomass को कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे फ्यूल को, यानी कि उसको फ्यूल में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे हाई टेम्परेचर और जब उसको जरूरत होगी तब उसको प्रेशराइज किया जाएगा, यानी कि उसके ऊपर फोर्स दिया जाएगा, तब जाके यहाँ पे वो यहाँ पे बर्तन यानी कि यहाँ पे फ्यूल में कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों। अब इसके लिए उसमें यहाँ पे दोस्तों ड्राई Biomass यानी कि सूखा Biomass को यहाँ पे उपयोग लिया जाता है दोस्तों। अब आगे बात करें तो ये प्रोसेस करने के लिए कौन सी कौन सी यहाँ पे रासायनिक प्रक्रिया की जरूरत पड़ती है, तो यहाँ पे मेन तीन प्रक्रिया है जिसके अंदर बात करें सबसे पहले तो पायरोलिसिस। अब पायरोलिसिस की बात करूं दोस्तों यहाँ पे, तो ये पायरोलिसिस प्रक्रिया होती है, इसके अंदर यहाँ पे इस प्रक्रिया में Biomass में से घन प्रवाही या तो फिर गैस फॉर्म में यहाँ पे हाइड्रोकार्बन लेने के लिए यहाँ पे आपको गैस यानी कि गैस फॉर्म में यहाँ पे बर्तन को यहाँ पे या फ्यूल लेने के लिए प्रोड्यूसर को यहाँ पे गैस मिलने के लिए हाइड्रोजन, मीथेन या कार्बन मोनोऑक्साइड का मिश्रण को यहाँ पे उपयोग लिया जाता है। अब आगे बात करूं दोस्तों यहाँ पे तो प्रवाही यानी कि लिक्विड फॉर्म की, तो दोस्तों लिक्विड फॉर्म में यहाँ पे बर्तन की जगह पे यहाँ पे फ्यूल की जगह पे एसीटोन, मिथेनॉल या फिर एसिटिक एसिड या लाइट ऑयल यहाँ पे मिल सकता है दोस्तों। अब आगे बात करें घन की, तो यहाँ पे घन में यहाँ पे चारकोल दोस्तों हमें मिलता है। तो ये पायरोलिसिस प्रक्रिया से हमें घन, प्रवाही और वायु तीन प्रक्रिया में हम यहाँ पे Biomass को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे हाइड्रोगैसिफिकेशन की, तो हाइड्रोगैसिफिकेशन है इसके अंदर यहाँ पे जो Biomass का प्रोड्यूसर है वो यहाँ पे गैस फॉर्म में रूपांतरित होता है।
जिसके अंदर प्रोड्यूसर गैस जो हाइड्रोजन, कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर मीथेन का यहाँ पे मिश्रण होता है दोस्तों, जिसकी क्लोरिफिक, कैलोरीफिक वैल्यू की बात करूं यहाँ पे 950 से लेके 1250 किलो कैलोरी पर मीटर क्यूब रहता है। अब ये Biomass का यहाँ पे मेन कन्वीनियंट स्वरूप रहता है हाइड्रोगैसिफिकेशन। अब आगे बात करते हैं दोस्तों तीसरा, तो हाइड्रो जनरेशन। अब हाइड्रो जनरेशन के अंदर देखने जाइए दोस्तों यहाँ पे, तो ये Biomass को यहाँ पे ऑक्सीजन रहित एटमॉस्फेयर में यानी कि वातावरण में से 550 सेल्सियस तक इसको गर्म करना पड़ता है, तब जाके इसमें से Biomass का प्रवाही रूपांतरित होता है और इसमें से प्रवाही लिक्विड या फ्यूल हमें बर्तन मिलता है। प्रवाही बर्तन लेने के बाद या कि फ्यूल लेने के बाद हमें यहाँ पे इसमें रहने वाली सॉलिड मास को सॉलिड, अ, फ्यूल की जगह पे हम इसको उपयोग ले सकते हैं और इस प्रक्रिया को हम प्रोड्यूसर गैस भी यहाँ पे मिल सकता है दोस्तों। तो इस तरह ये पूरा का पूरा Thermo Chemical Process था दोस्तों। अगर video आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल NANDASANA HARDIK को सब्सक्राइब कीजिए और आपके दोस्तों के साथ इस video को शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों अगर आपका कोई भी सुझाव है तो Comment सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं, या फिर इस video के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो Comment सेक्शन में जाके कमेंट कर दीजिए। आप याद रखिएगा इसकी तीन प्रक्रिया है, पायरोलिसिस, हाइड्रोगैसिफिकेशन और हाइड्रो जनरेशन। दोस्तों आपका खूब खूब धन्यवाद।